Hey guys, welcome back to your own channel Priyanka ThePharmacist. Friends, आज की वीडियो में मैं आपसे बात करने वाली हूँ कि बच्चों के अंदर जो प्री मैच्योर greying of hair हो जाती है वो किस वजह से होती है। तो फ्रेंड्स, बड़े टाइम से मुझे इसकी रिक्वेस्ट आ रही थी and I was thinking about making a video on it, so here it is. Actually friends, आज की वीडियो में मैं आपसे बात करूंगी कि मेनली बच्चों के अंदर जो greying of hairs होती है उसके कारण क्या होते हैं, उसका ट्रीटमेंट क्या होना चाहिए और डेफिनेटली आपको कुछ दूंगी Home remedies भी जो कि बहुत ही इंटरेस्टिंग है। तो चलिए शुरू करते हैं, लेट्स गेट स्टार्टेड। तो फ्रेंड्स, जब भी बड़ों के अंदर यानी कि अडल्ट के अंदर greying of hair होती है तो वो बहुत ही कॉमन होती है, राइट? लाइक उसके लिए हमें इतनी टेंशन नहीं होती है। लेकिन अगर बच्चों के अंदर grey हेयर हो जाते हैं, कई पेरेंट्स तो ऐसे होते हैं जो एक आधे grey हेयर पे भी टेंशन लेते हैं, लेकिन आ, कई बार क्या होता है कि जब बहुत ज़्यादा grey हेयर बच्चे के सिर में निकल आते हैं तो बहुत टेंशन होने लग जाती है और definitely it is a thing of concern also. तो इसके कारण हमें क्या करना चाहिए, लाइक एक तो हमें इसका रीज़न पता करना चाहिए कि क्या है कि बच्चे के सिर में इतने ज़्यादा grey hairs हो रहे हैं। आ, अगर आपको लग रहा है कि अगर इतना ज़्यादा टेंशन लेने की बात नहीं है then it's okay, but definitely you have to look after कि ऐसा क्यों हो रहा है। तो अभी मैं आपको बताती हूँ कि क्या-क्या कारण है कि बच्चों के सिर में grey hairs आने शुरू हो जाते हैं। नंबर वन पे आता है फ्रेंड्स हमारे पास जेनेटिक्स। जेनेटिक्स क्या होता है फ्रेंड्स, जो जैसे कि हमारी फैमिली में किसी को कोई प्रॉब्लम हो पहले से ही। आ, एक और बात बताती हूँ फ्रेंड्स, अगर ना जैसे कि आपको कोई भी बीमारी के बारे में पता लगाना है बच्चे के अंदर, डायबिटीज़ हो गया, greying of hairs हो गया या कुछ भी, तो सबसे पहले आप एक चीज़ को आइडेंटिफाई कीजिए कि क्या ये प्रॉब्लम हमारी फैमिली में पहले से किसी को है या पहले से किसी को चलती आ रही है। तो अगर उसमें आपकी फैमिली में से किसी को भी ये प्रॉब्लम है then there are most likely कि आपके बच्चे के अंदर भी ये इश्यू हो सकता है। तो genetics is the number one reason. तो अगर आपके घर में आपको या आपके स्पाउस को या आपके बच्चे के दादा दादी को या किसी को भी पहले से ही बचपन से grey हेयर निकलते आ रही हैं तो बच्चे को भी ऐसा होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। तो उसको आइडेंटिफाई करिए कि क्या ये ऐसा है। अगर ऐसा है तो आपको चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है, इट इज़ वेरी नॉर्मल और इसके लिए कोई ख़ास ट्रीटमेंट भी नहीं होता है। नंबर टू होता है मेडिकल कंडीशंस। कुछ मेडिकल कंडीशंस ऐसी होती हैं जो बच्चों के सिर में grey hairs कर देती हैं। Uh, कुछ कंडीशंस जैसे कि विटिलिगो। विटिलिगो में क्या होता है कि हमारी बॉडी के अंदर ना एक मेलानोसाइट्स होते हैं, कुछ ऐसे सेल होते हैं जो कि मेलानिन बनाते हैं। मेलानिन एक केमिकल है जो हमारी स्किन को, हमारे हेयर्स को कलर प्रदान करता है। तो अगर मेलानोसाइट मेलानिन बनाना बंद कर दे तो भी बच्चे को grey हेयर होने शुरू हो जाते हैं। एक कंडीशन हो जाती है जिसको विटिलिगो कहते हैं या जिसको फुलवैरी भी कहते हैं। तो उसमें स्किन के ऊपर वाइट वाइट चकत्ते हो जाते हैं, वाइट वाइट दाग पड़ जाते हैं और जो कि जिसके कारण एक जिसका एक रीज़न होता है बच्चे के सिर में white hairs भी निकलने शुरू हो जाते हैं। सेकेंडली, ओवर एक्टिव या अंडर एक्टिव थायराइड।
थायराइड ग्लैंड हमारा एक ऐसा ग्लैंड है जो कि हमारी बॉडी के ऑलमोस्ट सारे फंक्शंस को कंट्रोल करता है। हमारा मोटापा हो गया या हमारा कमज़ोर होना, थकान, फटीग, कुछ भी चीज़ होती है वो हमारे थायराइड ग्लैंड से रिलेटेड होती है। थायराइड ग्लैंड का हमारी बॉडी में बहुत बड़ा फंक्शन है। तो अगर आप बच्चे का थायराइड ग्लैंड ओवर एक्टिव है या अंडर एक्टिव है तो भी हो सकता है कि बच्चे के grey hairs निकल रहे हैं, राइट। तो ये जो कंडीशंस होती हैं जैसे कि विटिलिगो हो गया या फिर ओवर या अंडर एक्टिव थायराइड ग्लैंड हो गया, इनकी वजह से बच्चे को और भी प्रॉब्लम्स आती हैं, जैसे कि सुनने में कमी हो जाना, हेयरिंग लॉस बहुत ज़्यादा हो जाता है, सीजर्स आना जैसे कि दौरे पड़ना, तो ये कुछ चीज़ें भी साथ में आती हैं। तो आपको ये चीज़ भी आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि बाल भी वाइट हो रहे हैं, दौरे भी पड़ रहे हैं या फिर हियरिंग लॉस भी हो रहा है, तो ये सब इंटरकनेक्टेड है। अगर है तो बच्चे को ये मेडिकल कंडीशन हो सकती है, तो आपको उसके ऊपर ध्यान देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। नंबर थ्री पे आता है deficiency of B twelve. B twelve एक ऐसा विटामिन है जो बच्चे की ग्रोथ में बहुत बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, बहुत मायने रखता है। जो बच्चे वेजिटेरियन डाइट खाते हैं उनके अंदर ये बहुत कम मात्रा में पाया जाता है। वहीं पे ही जो बच्चे चिकन वगैरह खाते हैं या नॉन वेजिटेरियन डाइट खाते हैं उनके अंदर विटामिन बी ट्वेल्व अच्छी मात्रा में पाया जाता है, राइट। तो अगर बच्चे के आप बी ट्वेल्व के लेवल पे ज़रूर ज़रूर ध्यान दें कि कहीं इस वजह से तो बच्चे के grey hairs नहीं हो रहे हैं। नंबर फोर पे आता है स्ट्रेस। बच्चों के अंदर बहुत कम होता है, इट इज़ वेरी अनलाइकली कि बच्चों को स्ट्रेस हो, लेकिन फिर भी कुछ एनवायरमेंटल स्ट्रेस हो जाता है बच्चे को, जैसे कि जेनोटॉक्सिक जेनोटॉक्सिक स्ट्रेस। उसमें क्या होता है, अगर बच्चे के अंदर कुछ केमिकल चेंजेस हो रहे हैं तो वो बच्चे को स्ट्रेस कॉज करते हैं, और अगर वो स्ट्रेस हो रहा है तो बच्चे के वाइट हेयर होने शुरू हो जाते हैं। तो उसको भी आइडेंटिफाई करिए और उसका ट्रीटमेंट करिए। लास्टली आता है हमारे पास नंबर फाइव पे सिंथेटिक शैम्पूज। जैसे जैसे बच्चे बड़े होते जाते हैं या बच्चों की एक सर्टेन एज के बाद, दो या तीन साल के बाद बच्चे सिंथेटिक प्रोडक्ट यूज़ करना शुरू कर देते हैं, सिंथेटिक शैम्पूज वगैरह या कंडीशनर्स वगैरह, जो कि बच्चों के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। अब डेफिनेटली हम लोग भी जब यूज़ करते हैं, धीरे धीरे हमारी बॉडी के ऊपर हमें उनके चेंजेस दिखने लग जाते हैं। ऐसे ही अगर बच्चे छोटी एज में ही केमिकल्स को एक्सपोज करते हैं तो उनको उनके साइड इफ़ेक्ट्स भी देखने को मिलते हैं। तो कोशिश करें कि जब भी आपका छोटा बच्चा होता है तब तो डेफिनेटली हम baby oil, baby shampoos use करते हैं, लेकिन जब बच्चा धीरे धीरे बड़ा होने लगता है तो हम उनको कॉमन प्रोडक्ट यूज़ करना शुरू कर देते हैं। तो इसके लिए सबसे बेस्ट है कि आप हर्बल प्रोडक्ट्स पे आइए। आजकल मार्केट में बहुत सारे हर्बल प्रोडक्ट्स हैं, आप उनको यूज़ कीजिए, उनसे बच्चों के हेयर वॉश कीजिए, जिससे greying के चांसेस बहुत कम हो जाएंगे। लाइक जैसे कि अगर आपको एक या दो हेयर स्ट्रैंड्स बच्चे के सिर में दिख रहे हैं तो आप अभी से ही बच्चे के लिए हर्बल प्रोडक्ट्स यूज़ करना शुरू कर दीजिए। लाइक सिंथेटिक को आप बंद कर दीजिए, जिससे बच्चे के हेयर्स जो हैं वहीं पे ही स्टॉप हो जाएंगे। और अगर कभी आपको कोई भी grey हेयर बच्चे के सिर में दिखे, वाइट हेयर दिखे, तो उसको कभी भी भूल के तोड़िए मत। लाइक उसकी जगह पे और बहुत सारे नए नए बाल निकलने लगते हैं एंड this is fact, ऐसा होता है, तो इसलिए उसको कभी भी प्लक नहीं करें, राइट। अब अब हम बात करते हैं इनके ट्रीटमेंट के बारे में। आ, बच्चों के अंदर जो grey hairs होते हैं उसका एक मेन सिर्फ ट्रीटमेंट है। अगर मैं आपको बताऊं तो और कोई भी इसका ट्रीटमेंट नहीं है, सिर्फ एक ट्रीटमेंट है, हेल्दी डाइट, हेल्दी फूड। अगर बच्चे को हेल्दी फूड देंगे तो डेफिनेटली बच्चे के बाल अपने आप लस्चरस, शाइनी, ब्लैक, घने, अच्छे हो जाएंगे, राइट। अब हेल्दी डाइट में जैसे कि मैंने आपको ऊपर भी बताया, विटामिन बी ट्वेल्व है, विटामिन ए है, विटामिन ई है, ये कुछ ऐसे विटामिन हैं जो बच्चे की सेहत के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। कुछ मिनरल जैसे कि जिंक, कॉपर, ये बच्चे के डाइट में ज़रूर होने चाहिए, जो कि आपको सप्लीमेंट्स के थ्रू मिल सकते हैं, राइट। तो अगर बच्चा बाहर का जंक फूड खा रहा है, राइट, तो क्या होता है ना कि उसमें प्रोटीन वगैरह की बहुत कमी होती है, उसके अंदर हेल्दी न्यूट्रिशियस चीज़ों की बहुत ज़्यादा कमी होती है। <coughs> तो उस कमी को हमें बच्चे की डाइट में पूरा ज़रूर करना है। बच्चे की अनहेल्दी जंक डाइट तो बंद करवानी ही करवानी है, लेकिन बच्चे को हेल्दी फूड्स पे लेकर आना है। विटामिन बी हो गया, ए हो गया, जिंक, कॉपर, ये सारी चीज़ें आपको हमारी डेली डाइट में ज़रूर मिलती हैं। Green leafy vegetables, yellow vegetables, colourful vegetables, ठीक है, और बहुत सारे ऐसे फ्रूट्स, सिट्रस फ्रूट, आंवला, इतनी सारी चीज़ें हैं खाने के जो हम डेली में खाते हैं ना, कुछ स्पेशल देने की ज़रूरत नहीं है फ्रेंड्स। जो बच्चे घर का नॉर्मल खाना खाते हैं, दालें, सब्जी, रोटी, हरी सब्जियां, इनसे ही बच्चों की हेल्थ बहुत अच्छी रहती है। तो आप कोशिश कीजिए कि बच्चों को जंक बंद करवा के घर के खाने पे ज़्यादा से ज़्यादा लेकर आएँ, राइट। कुछ पर्टिकुलर चीज़ें जैसे कि एग, ड्राइड एप्रिकॉट, एप्रिकॉट यानी कि खुमानी, wheat, parsley, sunflower oil, vitamin C rich fruit जैसे कि आंवला, इन चीज़ों पे ज़्यादा ध्यान दें और बच्चे की डाइट को इम्प्रूव करें। अभी हम लास्टली आते हैं Home remedies के ऊपर, जो कि डेफिनेटली इफेक्टिव होती हैं। तो कुछ Home remedies आपको ट्राई करनी चाहिए अपने बच्चों के लिए। सबसे नंबर वन पे है आंवला। आंवला सिर्फ बालों के लिए जाना ही नहीं जाता है, माना भी जाता है। अगर कोशिश करें तो बच्चे को खिलाएं ज़रूर, ठीक है। आप उसको सब्जी में डाल के खिला सकते हैं, फ्रूट खिला सकते हैं, आंवले का आंवले का मुरब्बा खिला सकते हैं, आंवला की कैंडी खिला सकते हैं।
और आंवले का ऑयल ज़रूर बच्चे के सिर में अप्लाई करें। डेली अप्लाई करें, हेड वॉश करने से पहले अप्लाई करें। आंवले के अंदर विटामिन सी होता है और ये एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होता है। तो आपको बच्चे के सिर में आंवला लगाना है, आंवले का तेल लगाना है। सेकेंड नंबर पे आता है आंवला और आमंड ऑयल। आमंड का ऑयल भी मार्केट में रेडीमेड मिलता है, आप उसको यूज़ कर सकते हैं। आंवला और कोकोनट आमंड के ऑयल को आप इक्वल क्वांटिटी में मिक्स कीजिए, उसको थोड़ा सा वार्म कीजिए और बच्चे के सिर पे अप्लाई कीजिए। ये बच्चे के बाल को स्ट्रेंथ देगा, उसकी जड़ों को स्ट्रांग बनाएगा, बालों को लस्ट्रस बनाएगा और greying of हेयर को स्टॉप करेगा। तो I would say कि अगर बच्चे को ये सब नहीं लगा रहे हैं ना, तो आप एक बार मेरे कहने से एक बार ट्राई ज़रूर करके देखिए। नंबर थ्री पे आता है curry leaves and coconut oil. ये बहुत इफेक्टिव है। इसके अंदर आपको क्या करना होता है, Coconut oil को अच्छे से गर्म करना होता है और उसके अंदर Curry Leaves को डालना होता है। कड़ी पत्ता बहुत इजीली मिल जाता है, आजकल तो हर घर में अवेलेबल होता है। तो आपको क्या करना है कि उन पत्तों को तब तक पकाना है जब तक कि वो ब्लैक नहीं हो जाएं। फिर जब वो अच्छे से ऑयल लीव्स सारे ब्लैक हो जाएंगे तब आपको उसको ऑयल को ठंडा करके स्ट्रेन करना है। स्ट्रेन करके एक बॉटल में भर लीजिए और उसको एक साइड में रख दीजिए और उसको जब भी बच्चे के हेड वॉश करना है उससे वन नाइट पहले बच्चे के सिर में लगाएं। क्या कारण है इसको अप्लाई करने का? जो Curry Leaves होती हैं वो मेलानिन की प्रोडक्शन में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होती हैं। तो जब भी बच्चे को आप Curry Leaves का ये ऑयल लगाते हैं ना, तो उसमें मेलानिन की प्रोडक्शन शुरू हो जाती है और बच्चे के grey हेयर होना वहीं पे स्टॉप हो जाते हैं और इवन ब्लैक हेयर बनना शुरू हो जाती हैं। तो ये रेमेडी बहुत इफेक्टिव है, you should try this once. उसके बाद आता है घी। घी यानी कि जो काऊ का, काऊ के मिल्क का जो घी बनाया जाता है वो बहुत अच्छा है। उससे बच्चे के जो रूट्स होते हैं बालों के वो बहुत स्ट्रॉन्ग होते हैं। तो थोड़ा सा घी लेकर के बच्चों की जड़ों में अच्छे से मसाज करें ताकि बच्चे के हेयर जो है स्ट्रॉन्ग हो और साथ के साथ ब्लैक भी हो। आप अल्टरनेटिव टाइम पे ये ट्राई कर सकते हैं। कभी आपने घी लगाया और कभी आपने करी लीफ का ऑयल लगाया या कुछ मल्टीपल आप रेमेडीज ट्राई कर सकती हैं। उसके बाद लास्टली आता है आमंड ऑयल और Sesame सीड यानी कि तिल का, तिल के आ, तिल जो होते हैं व्हाइट या ब्लैक तिल आप कोई भी यूज कर सकते हैं। उसमें आपको क्या करना है, थोड़ा सा Coconut oil लेना है, उसके अंदर थोड़े से Sesame सीड आपको ऐड करने हैं और उसको ग्राइंड करके एक पेस्ट बना लेना है। वो पेस्ट आपको बच्चे के सिर पे लगाना है। सिर धोने से तीन चार घंटे पहले उसको अप्लाई करें और उसको जड़ों के अंदर अच्छे से जाने दें, अच्छे से उसको एब्जॉर्ब होने दें। तो जब इनकी प्रॉपर्टीज़ जो हैं सिर के अंदर जाती हैं, सिसमी सीड की जो प्रॉपर्टी होती है वो भी हेयर को स्ट्रेंथन करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं, मेलानोसाइट में प्रोडक्शन में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं। तो जब भी बच्चे के सिर में आप ये अप्लाई करते हैं तो बच्चे के नए हेयर्स बनना शुरू होते हैं, ब्लैक हेयर बनना शुरू होते हैं और ग्रेइंग जो है वो स्टॉप हो जाती है। तो ये पांच छह रेमेडीज़ हैं जिनको आपको ट्राई ज़रूर करना चाहिए। इनका मैं आपको डिस्क्रिप्शन लिंक में ज़रूर दूंगी कि आपको कैसे कैसे ये बनाना है और इन प्रोडक्ट्स का भी लिंक दूंगी ताकि आप उनको चेक कर सकें और बच्चों के ग्रेइंग ऑफ हेयर वाली टेंशन से दूर हो सकें। तो फ्रेंड्स, आई होप कि मैंने आपको इस वीडियो में सारी जानकारी दी होगी। अगर कुछ मुझसे छूट गया हो तो मुझे कमेंट में बताएं। I will definitely try to figure that out as early as possible. So guys, this is Priyanka signing off right now. I would like to see you back in my next videos. Bye bye. Thank you.